नमस्कार दोस्तों सागत हमारा टूक चानल में आप देख रहे हैं सब्सक्राइब बात करने जा रहे हैं कि अगर आपको दाध हो गया है वो ठीक नहीं हो रहा है तो इसके इसमें आप कौन से औरिटमेंट का कौन से पाउडर का प्रयोग करें जिससे आपको काफी अच्छा जल देखने को मिल सके दोस्तों हमने अपने चैनल पर बहुत सारे वीडियो डाले हैं इस टापी पे लेकिन यह जो वीडियो सबसे डिफरेंट है सबसे अलग है इसमें हम आपको कुछ ऐसा नुस्खा बताएंगे कुछ ऐसा ट्रिक बताएंगे जिसके दोर आपको जो पहले आप से छोट सी रिक्वेस्ट है हमारी कि अगर आप हमारे चनल पर नहीं है तो चनल को सस्काइब के लिए बगल में घंटे का आइकान आगा उससे प्रस कर दीजिए कोई वीडियो अपने चल पर अपरोड करें तब तक सबसे पहले पहुंचे के दोस्तों बात कर ले लेगा तो इसमें आपको प्रियोक क्या करना को दोची जों का प्रियोक करना एक तो आपको मेटिकल स्टोस पर आसानी से मिल जाएगा वहाँ से एक पैकेट आप खरीड़ी इस समय हमारे प्रवास में है नहीं नहीं तो आपको दिखाते हैं किस तरह से दिखता है वह पाउडर जैसा होता है आप जब जाएंगे और वहां पर कहेंगे कि हमें सेलिसाइक एसिट पाउडर चाहिए तो वह आपको दे देगा इसका जो प्राइज होता है ठार से बीस रुपए में एक पैकेट मिल जाएगा इसको आप परचेश कर लिजी उसके बाद में आप कोई भी क्रीम ले लिजी चाहाए वह आपका पैंडरम प्लस हो या फिर आपका क्रीम में फोर्ट हो कोई भी आप क्रीम ले लीजी क्रीम करता हो काफी अच्छा करते हैं तो काफी आछसा कमें बताई है चाहे प्रेंटर मोसिटर मीफोट इसको आप पूरा कटौरी में निकाल लीजिए यह फिर आप डिबे में निकाल लीजिए उसके बाद में उसके यह और फिराने नहीं करना है यह नाजुक अस्थानौं और जो और परेखने को मिलता है कुछ लोगों को बाड़ी के इस्थान पर लोगों कुछ लोग जो दाद वाद का दावा बेचते हैं उनको हमने देखा हैं कि वो लोग इसका एक पेस्ट बना के रखते हैं पहले से और एक डिब्बे का अलबभग 225 रुपए चार्ज कर लेते हैं जबकि अगर आप पैंटम प्लस लेते हैं तो उसका जो MRP है वो 80 रुपए है और अगर आप सलिसाइक एसीड पावडर लेते हैं तो उसका MRP है वो 20 रुपए है इन्हें दोनों मिलाके पड़ता है आपका 100 रुपए 100 रुपए और उसको वो लोग क्या करते हैं कि एक मिक्स करके किसी एक डिब्बे में बना के उसका पेस्ट बना के उसके बाद में 2500-300 रुपए में गरंटी लेके सेल कर देते हैं कि इससे आपका दाथ जोई ठीक हो जाएगा उनका दाथ ठीक भी हो जाता है तो लोगों का विश्वास भी हो जाता है उनके उपर और उनकी जो सेल है काफी एदा इंक्रीज हो जाती है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इन सब चक्रों में ना पड़ें आप पहले जाए आप जक्रीम को फिर्की और भी हो रही हे तो आप लिख जू की आपघा जोंग करने आपको एक दूह करूंगोग करना है और गहीक टायम करें на हैं और इसको आपको दूनों टाइम तर woods इना है चार से पात दिन करिए और जो आम आपको ओंटमेंट बता हैं जो पेस्ट बता हैं जो आपको बनाना है इसका प्रियोग आप एक से डेढ़ हपते या दो हपते तक कर लिजिए जिस तरह से आपका दाद हो आपका दाद अगर बिल्कुल ठीक हो गया है तो उसके इसमें आप बंद कर दीजिए यहीं आपका दाद मान लीजिए आज ठीक हो गया है तो दो तीन चार दिनों तक और लगाई या आप उसके बाद में लगाना बंद कर दीजिए तो इससे जो दाद है आपका 100% तक ठीक हो जाएगा कई लोगों ने इसका प्रियोग क्या है उन्होंने बत लेकिन कुछ लोगों ने कमेंड के कि हमारे यहाँ पर मिल नहीं पारा है कि कोई राभीको का जो अप्रियोम साइट को पर दूकानों धूं क्याता है कि सर में नहीं मिल पारा है तो उन लोगों के लिए भी यह काफी ज़्यादा अच्छा है वो लोग भी vibrationsly काशेट पाउडर को purchase कर सकते हैं या आपको सभी medical stores पे आसाने से upload मिल जाएगा वहां से आप purchase कर लिजी और उसके बाद में आप कोई भी क्रीम को ले लिजी दोनों को एक मिक्स करके चाहे हो डर्मी 4 हो डर्मी 5 हो आपका या फिर आपका डर्मी केम OC हो पैंडम प्लस हो कोई भी एच्छी सी क्रीम ले लिजी और उसी में मिक्स करके लगाईए यह आपका राभी को वेंटमेंट से काफी अच्छा रियल देगा आपको और आपका दाद जो है 100% तक ठीक हो जाएगा तो जो दवा खानी वो भी हमने आपको बता दिया अगर आप चाहते हैं कि दवा का प्रियोग ना करें तो आपना भी प्रियोग कर सकते हैं लिकिन अगर आप चाहते हैं कि बहुत जल्दी हमारा दाद ठीक हो जाए तो उसकेस में आप 2-4-6 दिन आप इन दवाओं का यहां प्रियोग के ओल आपको एक समय करना है और प्रियोग यह. क्रीम और प्रियोग करना है इसका आपको प्रियोग , य lur में에 जाएगा या फिर कहीं आपके बॉड़ी पर लाल चकत्य हो गए और खुझलाट हो रही तो वहां पर आप लगाते हैं तो वहां पर भी काफी अच्छा रिजल देखने को मिलेगा दोस्तों इसके प्रियोग से आपको थोड़ी सी जलन होगी वहां पर लगेगा जहां पर आप लगाएं तो उनके इस्किन पर नुक्सान कर सकता है लेकिन अगर आप वैस्क हैं जैसे ठार साल से उपर कें तो आप प्रियोग करिए कोई प्रावलम नहीं है या फिर अगर आपका दाज जो बहुत ज़्यदा पुराना हो गया है किसी भी दवा के प्रियोग से नहीं ठीक हो रहा है कुछ लोगों का दाज ऐसा होता है कि उनको चमड़ी होती काफी दम मोटी हो जाती है तो वह लोग भी अगर आप इसका प्रियोग करते हैं तो वहां पे पे काफी अच्छा जल देखने को मिलता है तो अगर आपको दाज है इन दोनों को प्योग करिए 100% आपको रिलीव द पताए कि आपको इससे कितना रिलीव देखने को मिला तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आगया होगा और अगर इस वीडियो में को जानकरी रहे गए हूँ जो हमने आपके साथ में नस्यर के हूँ तो आप कमेंट करके मैं से पूस्ट सकते हैं मिलते हैं गले वीडियो में एक नए प्रोड़ेक्ट साथ में तब तक के लिए धन्यवाद आप अपना ख्याल लखेगा